बहुत दिनों बाद दर्शन हो रहे हैं, मतलब एक दो वीडियो डालने के बाद हम इसे गायब हो गए थे, लेकिन इस दुविधा का हल हम जल्दी ही निकालेंगे। अब से रेगुलर होने का ट्राई करेंगे। By the way one K subscriber पूरा करने के लिए आपका दिल से thank you. Subscriber का नंबर देख के इसे जोश से भर गए। अब मस्त मस्त वीडियो आपके लिए बनाएंगे, आगे भी ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखना। तो अब इस वीडियो के टॉपिक पे आते हैं।
साल का तीसरा महीना खत्म होने का है। मार्च के महीने में काफी सारे स्मार्टफोन देखने को मिले, कुछ अच्छे थे कुछ बुरे थे, लेकिन अप्रैल के महीने में भी हमें बहुत सारे स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले top ten plus upcoming smartphone के बारे में, जो कि अप्रैल के महीने में हमें इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाले हैं, जिनके लिए आपको जरूर वेट करना चाहिए। तो without wasting any time video को स्टार्ट करते हैं। तो हे गाइस, मेरा नाम है रोहित, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल के ऊपर। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो और हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फर्स्ट बात करते हैं सैमसंग की तरफ से आने वाले स्मार्टफोन की। तो इस महीने हमें सैमसंग की तरफ से तीन नए स्मार्टफोन देखने को मिलने वाले हैं। सैमसंग की तरफ से जो फर्स्ट स्मार्टफोन हमें इस महीने देखने को मिलने वाला है वो होगा Samsung M fifty three five G. इस फोन की बात करते हैं, फोन के पूरे स्पेसिफिकेशन सेम होने वाले हैं Samsung A fifty three five G जैसे ही, सिर्फ हमें यहाँ पर डिजाइन में चेंजेस देखने को मिल सकते हैं और थोड़े बहुत फीचर्स कम देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि इस फोन में I P rating हमें देखने को नहीं मिलेगी और इन डिस्प्ले की जगह साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर हमें देखने को मिलने वाला है।
और रिसेंटली आए हुए कुछ लीक्स के हिसाब से इंडिया में ये फोन हमें मीडियाटेक डायमेंसिटी नाइन हंड्रेड इस चिपसेट के साथ देखने को मिल सकता है
और इंडिया में इस फोन की प्राइस तीस हजार के नीचे हो सकती है। अगला स्मार्टफोन है सैमसंग की तरफ से Samsung M twenty three five G. Specification wise ये स्मार्टफोन भी पूरा सेम होने वाला है Samsung F twenty three smartphone जैसा, जो कि हमें हाल ही में इंडिया में देखने को मिला है। सिर्फ हमें यहाँ पे प्राइस में और डिजाइन में थोड़े बहुत चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। लास्ट में जो सैमसंग की तरफ से स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है वो होगा Samsung M thirty three five G. Samsung की तरफ से आने वाला एक गेम चेंजिंग स्मार्टफोन बन सकता है, क्योंकि लीक्स के हिसाब से इस स्मार्टफोन में हमें एक्सिनोस का ट्वेल्व हंड्रेड चिपसेट देखने को मिलने वाला है और स्मार्टफोन की प्राइस अंडर ट्वेंटी थाउजेंड होने वाली है और अंडर ट्वेंटी थाउजेंड सैमसंग की तरफ से ये पावरफुल स्मार्टफोन बनने वाला है।
तो अब बात कर लेते हैं OnePlus की तरफ से आने वाले स्मार्टफोन्स के बारे में। OnePlus की तरफ से हमें दो नए स्मार्टफोन देखने को मिलने वाले हैं, जो कि होंगे OnePlus Nord C two Lite और OnePlus Nord two T। OnePlus Nord C two Lite smartphone की बात करें तो ये स्मार्टफोन OnePlus की तरफ से आने वाले सबसे चीपेस्ट फाइव जी स्मार्टफोन बनने वाला है, जो कि हमें ट्वेंटी थाउजेंड के प्राइस पॉइंट के नीचे देखने को मिल सकता है। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस फोन में हमें स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइंटी फाइव प्रोसेसर, एक बढ़िया AMOLED display, sixty four megapixel का quad camera, five thousand M H की बैटरी, थर्टी what की फास्ट चार्जिंग ऐसे फीचर देखने को मिलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं OnePlus Nord two T smartphone के बारे में। इंडिया में ये स्मार्टफोन अप्रैल के एंड तक हमें देखने को मिलने वाला है, लेकिन इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन ऑलमोस्ट सेम होने वाले हैं OnePlus Nord to जैसे ही, सिर्फ हमें यहाँ पर मीडियाटेक का डायमेंसिटी थर्टी हंड्रेड ये नया प्रोसेसर और एटी what की फास्ट चार्जिंग ऐसे फीचर देखने को मिलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं पोको की तरफ से आने वाले स्मार्टफोन्स के बारे में।
तो पोको की तरफ से हमें इस महीने दो नए स्मार्टफोन देखने को मिल सकते हैं, जो कि होंगे पोको एफ फोर और Poco F four G T.
Poco की तरफ से जो अगला स्मार्टफोन हमें देखने को मिल सकता है वो होगा पोको एक्स थ्री प्रो का सक्सेसर पोको एफ फोर। पोको की तरफ से आने वाला ये एक गेमिंग स्मार्टफोन होने वाला है। लीक्स के साथ ये स्मार्टफोन स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी प्रोसेसर के साथ आने वाला चीपेस्ट फाइव जी स्मार्टफोन होने वाला है और बताया जा रहा है कि इस फोन की प्राइस इंडिया में बीस से लेकर पच्चीस हजार के बीच होने वाली है। अगले स्मार्टफोन की बात करें जो अगले एक गेमिंग स्मार्टफोन होने वाला है, ये स्मार्टफोन रीब्रांड स्मार्टफोन होने वाला है चाइना में लॉन्च हुए Redmi K fifty gaming smartphone का और स्मार्टफोन की प्राइस इंडिया में तीस से लेकर पैंतीस हजार के बीच होने वाली है। अगले स्मार्टफोन की तरफ बढ़ने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। अब बात कर लेते हैं इंडियन ब्रांड की तरफ से आने वाले नए स्मार्टफोन के बारे में।
माइक्रोमैक्स की तरफ से इस महीने हमें दो नए स्मार्टफोन देखने को मिल सकते हैं, लेकिन माइक्रोमैक्स की तरफ से आने वाले बजट स्मार्टफोन होने वाले हैं। जो फर्स्ट स्मार्टफोन हमें इस महीने में देखने को मिल सकता है जो होगा माइक्रोमैक्स की तरफ से Micromax in two C. Micromax की तरफ से आने वाला एक बजट स्मार्टफोन होने वाला है जिसकी प्राइस इंडिया में आठ से लेकर नौ हजार के बीच होने वाली है और इस फोन में यूनिसॉक का टी सिक्स वन जीरो ये प्रोसेसर होने वाला है। अगला स्मार्टफोन जो माइक्रोमैक्स की तरफ से हमें देखने को मिल सकता है वो होगा माइक्रोमैक्स की तरफ से first five G smartphone Micromax in five G. इस फोन की प्राइस इंडिया में पंद्रह हजार के आसपास हो सकती है और बताया जा रहा है कि इस फोन में यूनिसॉक का टी सेवन सेवन जीरो ये पावरफुल प्रोसेसर होने वाला है और पंद्रह हजार के प्राइस में ये स्मार्टफोन काफी धमाल मचाने वाला है। अब लास्ट में बात कर लेते हैं रियलमी की तरफ से आने वाले स्मार्टफोन के बारे में। तो रियलमी की तरफ से इस महीने में दो नए स्मार्टफोन देखने को मिल सकते हैं और ये दोनों स्मार्टफोन रियलमी की तरफ से आने वाले फ्लैगशिप स्मार्टफोन होने वाले हैं जो कि होंगे Realme G T two Pro और Realme G T Neo three. Realme G T two Pro smartphone की बात करें तो रियलमी की तरफ से आने वाला अब तक का सबसे पावरफुल स्मार्टफोन है जिसमें कि हमें स्नैपड्रैगन एट जेन वन प्रोसेसर देखने को मिल सकता है और बाकी सारे फीचर भी फ्लैगशिप फीचर्स है। ये स्मार्टफोन ग्लोबली लॉन्च हो चुका है और इस महीने में इंडिया में भी देखने को मिल सकता है। और Realme G T Neo three इस फोन की बात करें तो इस फोन में मीडियाटेक का Dimensity eight thousand one hundred ये नया चिपसेट होने वाला है और इसी के साथ फोन में वन फिफ्टी what की फास्ट चार्जिंग होने वाली है जो कि रिसेंटली रियलमी ने अनाउंस की है। और इंडिया में इस फोन की प्राइस तीस से लेकर पैंतीस हजार के बीच होने वाली है। और बहुत सारे स्मार्टफोन लाइन में लगे हैं लेकिन इस स्मार्टफोन के लॉन्च डेट अभी कंफर्म नहीं है, जैसे कि वीवो की तरफ से Vivo T one Pro, OnePlus की तरफ से उनका flagship smartphone OnePlus ten Pro, Motorola की तरफ से मोटो एज थर्टी और ओप्पो की तरफ से ओप्पो के एफ सीरीज के नए स्मार्टफोन्स। आप इनमें से कौन से स्मार्टफोन के लिए एक्साइटेड हो नीचे कमेंट करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, हमारे वीडियो देखा करो और ऐसे टेकी बने रहो।